जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग Sintex industries लिमिटेड कंपनी पर बात करेंगे। देखिए, इस कंपनी से रिलेटेड बहुत सारे कह सकते हैं बैड न्यूज निकल कर सामने आ रहे हैं। खबर आई है कि कंपनी अब N S C B S E से गायब होने वाली है, यानी कह सकते हैं डी डी लिस्टेड होने वाली है। तो क्या है पूरा मामला, इस वीडियो में इसकी तहकीकात करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि एज ए शेयर होल्डर अब हमें आगे आगे क्या कदम उठाना चाहिए, हमारी आगे की स्टेप क्या होगी। आइए शुरू शुरू से शुरुआत करते हैं। सबसे पहले समझेंगे Sintex industries लिमिटेड जो कंपनी है गुजरात बेस्ड कंपनी है, टेक्सटाइल और यार्न के मैन्युफैक्चर और सेल्स का बिजनेस करती है। इसका मार्केट कैप है चार सौ अस्सी करोड़ रुपए, लगभग पाँच सौ करोड़ के आसपास इसको मान के चल सकते हैं। और शेयर प्राइस है सात रुपये अस्सी पैसा आज के दिन का शेयर प्राइस है। चूँकि लोअर सर्किट लगा है, पाँच परसेंट का लगभग लोअर सर्किट लगा है, तो नीचे की तरफ शेयर प्राइस जा रहा है। हाई लगा चुका है बीस रुपये का, ये हाई लगा है इसी साल तीन जनवरी को, और इसके बाद से शेयर प्राइस लगातार नीचे की तरफ ही जा रहा है। हालांकि अभी कुछ दिनों से इसमें एक कंसोलिडेटेड रेंज में इसका शेयर प्राइस ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। इसका Book Value है साढ़े पच्चीस रुपया। इस Book Value को आप ध्यान में रखेंगे, इसके बारे में आगे बात होगी। इस कंपनी का फंडामेंटल काफ़ी बहुत बुरा है, R O R O C दोनों नेगेटिव में है। इसके अलावा सेबी ने इसको ए एस एम लिस्ट में डाला हुआ है। आपको पता है सेबी किसी कंपनी को ए एस एम लिस्ट में तब डालता है जब उसको ऐसा लगता है कि इस कंपनी में मैनिपुलेशन हो रहा है। तब यहाँ समझेंगे कि जो अपडेट निकल कर सामने आ रहे हैं कंपनी से रिलेटेड, सबसे पहले उसके बारे में बात कर लेते हैं। <clears throat> तो देखिए, सबसे पहला अपडेट है कि कंपनी डीलिस्टेड होने जा रही है, यानी कि N S C B S E दोनों से हटने जा रही है। और ये अपडेट अभी तक आपको पता चल गया होगा, नहीं पता चला होगा तो अब आप जानिए कि कंपनी डीलिस्टेड होने जा रही है और N S C B S E दोनों से। अब इस कंपनी को जो है रिलायंस इंडस्ट्री है, मुकेश अंबानी की जो रिलायंस इंडस्ट्री है, उसने इस कंपनी को एक्वायर कर लिया है तीन हज़ार छः सौ इक्यावन करोड़ रुपया में, यानी कि मुकेश अंबानी की इस कंपनी ने इसको अब खरीद लिया है। तो इसलिए यह जो Sintex industry लिमिटेड कंपनी है अब रिलायंस इंडस्ट्री की एक सब्सिडरी कंपनी बन गई, और रिलायंस इंडस्ट्री जो कंपनी है इस कंपनी की Sintex industry की अब पेरेंट कंपनी कहलाएगी। आप समझिए बीस मार्च के दिन एक अपडेट निकल कर सामने आया है, जिसमें जो नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल होता है, जिसको शॉर्टकट में एन सी एल टी कहते हैं, इसके तरफ से भी अप्रूवल मिल गया है Sintex industry को डिलिस्टेड होने का, और आर रिलायंस इंडस्ट्री को जो एक्वायर किया है, चूँकि सबसे ज़्यादा बोली लग, लगाया था रिलायंस इंडस्ट्री ने, तो इसको जो अप्रूवल मिल गया इसके, इसके लिए एन सी एल टी ने अप्रूवल दे दी है। और साथ में जो कंपनी का कोर कमेटी होता है, इसको सी ओ सी कमेटी कहते हैं, इसके तरफ से भी इन सभी कामों के लिए अप्रूवल मिल गया है। आप समझेंगे सबसे पहले कि ये डिलिस्टेड क्यों होने जा रहा है या कंपनी क्यों डिलिस्ट किया जा रहा है इसको समझिए। एक तो पेनी स्टॉक है, देखिए पेनी स्टॉक होना गुनाह नहीं है, लेकिन ज़्यादातर जो कंपनियां डिलिस्टेड होती हैं वो पेनी स्टॉक ही होते हैं, क्योंकि इनमें मैनिपुलेशन काफ़ी अधिक होता है, इसका फंडामेंटल काफ़ी बुरा होता है। इसलिए समझिए इसमें सबसे अधिक कर्जा बहुत अधिक है, कंपनी के ऊपर कर्जा इतना अधिक है कि ये जो कर्जा है इसके मार्केट कैप से अधिक है। दूसरा बात, इसका परफॉर्मेंस काफ़ी बुरा आपने देखा, आर ओ आर ओ सी दोनों नेगेटिव में है, कंपनी कुछ कमा के नहीं दे रही है, ए एस एम लिस्ट में भी है, और मैंने जैसा कहा है कि इसमें मैनिपुलेशन काफ़ी अधिक हो रहा था, बैलेंस शीट में भी छेड़छाड़ करने की बातें सामने आई थी, तो इसलिए इसको डिलिस्टेड होने के लिए बात कहा जा रहा है। अब समझेंगे एज ए शेयर होल्डर समय आगे क्या करना चाहिए। तो देखिए, हम लोग अगर इस कंपनी के शेयर होल्डर हैं तो हमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत संभावना है कि ये डिलिस्ट होने के बाद फिर से दोबारा रीलिस्ट हो जाएगा, यानी कि फिर से कंपनी को हर एक प्रकार से ठीक करके इसको दोबारा मार्केट में लाया जाएगा। लेकिन इसकी संभावना थोड़ी कम है क्योंकि रिलायंस इंडस्ट्री ने अब इसको एक्वायर कर लिया, तो इतना जल्दी ये कंपनी रिलिस्ट हो जाएगी यह कहना थोड़ा मुश्किल है। अब यहाँ समझेंगे इस कंपनी का जो Book Value है, Book Value पच्चीस रुपये पचास पैसा। Book Value का मतलब होता है कि अगर कल को कंपनी डूब जाती है, डिलिस्टेड हो जाती है, तो हमें एज ए शेयर होल्डर कितना रुपया मिलेगा। आप ये मत सोचिए कंपनी डिलिस्ट हो जाएगी तो हमारा पैसा डूब जाएगा, बर्बाद हो जाएगा, ऐसा नहीं है। हमें मिलेगा Book Value के हिसाब से जो हमारा बनता है। इसके लिए देखिए Book Value पच्चीस रुपये पचास पैसा, लेकिन इसके लिए निकाला जाएगा Book Value पर शेयर, यानी कि एक शेयर पर कितना रुपया बनता है उस हिसाब से शेयर होल्डर्स को रुपया लौटाया जाएगा। अगर आप समझना चाहते हैं Book Value क्या होता है, Book Value पर शेयर क्या होता है, तो इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उसमें आसान भाषा में हर एक बात समझ सकते हैं। तो आप ये मत सोचिए कि अगर कंपनी डिलीट होती है तो आपका रुपया बर्बाद हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा, आपको रुपया मिल जाएगा आपका जितना इसमें इन्वेस्टमेंट है उसके हिसाब से। आप समझेंगे कंपनी के ऊपर छः हज़ार छः सौ एक करोड़ रुपये का कर्ज है। कर्ज लगातार बढ़ते जा रहा है। यह कर्ज देखिए कंपनी का मार्केट कैप से बहुत अधिक है, इस हिसाब से यह कर्ज कभी कम नहीं होगा। और जब मार्केट कैप जिस वैल्यूएशन से अधिक कंपनी के ऊपर कर्जा है तो ये कंपनी फ्यूचर में कभी ग्रो नहीं करेगी, इसलिए इसको डिलिस्ट होना लगभग लगभग तय माना जा रहा था। कंपनी के पास रिजर्व है सिर्फ एक हज़ार चार सौ उनहत्तर करोड़ रुपए का, और ये धीरे धीरे देखेंगे तो धीरे धीरे कम होते जा रहा है। हालांकि कंपनी के पास खुद की संपत्ति है नौ हज़ार नौ सौ पैंतालीस करोड़ रुपए की, लेकिन ये कोई मायने नहीं रखता जबकि कंपनी का जो कर्जा है इसका वैल्यूएशन से अधिक है। कंपनी में मैनिपुलेशन हो रहा है, इसका खराब परफॉर्मेंस आपने देखा है, जिसकी चलते कंपनी सेबी ने इसको एस एम लिस्ट में डाला हुआ है, तो इसलिए इसका डिलिस्ट होना जरूरी भी था। अब यहाँ बात करें तो देखिए पब्लिक का इसमें मैक्सिमम रुपया पब्लिक का ही लगा हुआ है क्योंकि इनकी हिस्सेदारी ही अधिक है, पंचानवे पॉइंट एक आठ प्रतिशत लगभग इस कंपनी में पब्लिक है। अगर यह कंपनी डिलिस्ट होता है, डूबता है, तो ज़्यादा नुकसान पब्लिक को यानी कि शेयर होल्डर्स को होगा। हालांकि नुकसान ज़्यादा नहीं होगा, Book Value के हिसाब से उनको रुपये लौटा दिए जाएंगे। लेकिन अगर किसी कंपनी, कोई कंपनी डिलिस्ट होती है या बर्बाद होती है तो तनाव तो होता है ना शेयर होल्डर्स को, तो ये तनाव की बात है पब्लिक के लिए, इस कंपनी के शेयर होल्डर्स के लिए। प्रमोटर्स भी हैं, लगभग पंद्रह प्रतिशत इस कंपनी में प्रमोटर्स हैं, लेकिन फिर भी ज़्यादा नुकसान पब्लिक को ही होगा। एफ आई आई और डी आई वाले भी हैं थोड़े बहुत इसमें, सिर्फ थोड़े बहुत नहीं, सिर्फ थोड़े कह सकते हैं, पॉइंट पॉइंट टू एट प्रतिशत इसमें एफ आई आई और डी आई वाले हैं, तो इनको कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा। अगर कंपनी डिलिस्ट होती है, बर्बाद होती है, तो नुकसान पब्लिक को ही होगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी बातें समझ में आ रही होंगी। इस वीडियो से रिलेटेड मैंने जो बातें बताई आपको समझ में आई होंगी। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है तो हमसे comment में पूछ सकते हैं, और मुझसे पर्सनली जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।